Hello friends, एक बार फिर से आप सभी का हमारे चैनल पर स्वागत है। और आज के इस वीडियो में हम जानेंगे प्रिंसिपल of teaching के बारे में। और पिछले वाले वीडियोस में हमने डिस्कस किया था कि teaching क्या होता है, शिक्षण क्या होता है और उसके मुख्य विशेषताओं के बारे में। अगर आपने नहीं देखा तो देख लीजिए, प्लेलिस्ट में आपको वीडियो मिल जाएगा। तो देखिए फ्रेंड, प्रिंसिपल of teaching सत्रह प्रकार के होते हैं मेनली, वैसे इसके डिफरेंट टाइप्स हैं। शिक्षण करने की प्रक्रिया में हम कुछ आधारों का अनुसरण करते हैं, इन्हीं आधारों या मान्यताओं को शिक्षण के सिद्धांत कहा जाता है। तो उसके बाद देखिए अभिप्रेरणा का सिद्धांत है। अगर आपको हिंदी में नहीं सही में आएगा तो इंग्लिश में पढ़ सकते हैं, प्रिंसिपल ऑफ मोटिवेटिंग। उसके बाद है क्रियाशीलता का सिद्धांत, प्रिंसिपल ऑफ एक्टिविटी, रुचि का सिद्धांत, प्रिंसिपल ऑफ इंटरेस्ट, निश्चित उद्देश्य का सिद्धांत, प्रिंसिपल ऑफ डेफिनेट एम। उसके बाद चयन का सिद्धांत, प्रिंसिपल ऑफ सिलेक्शन, अभ्यास का सिद्धांत, प्रिंसिपल ऑफ रिवीजन, जीवन में संबंध स्थापित करने का सिद्धांत, principle of linking with life, निर्माण एवं मनोरंजन का सिद्धांत, principle of creation and recreation, लोकतांत्रिक व्यवहार का सिद्धांत, प्रिंसिपल ऑफ डेमोक्रेटिक डीलिंग, सृजनात्मक और आत्म अभिव्यक्ति का सिद्धांत, creativity, principle of creativity and self expression. उसके बाद नियोजन का सिद्धांत, प्रिंसिपल ऑफ प्लानिंग, विभाजन का सिद्धांत, प्रिंसिपल ऑफ डिवीजन, निदान एवं सुधारात्मक शिक्षण, principle of diagnose and remedial teaching. उसके बाद है सहानुभूति और सहयोग का सिद्धांत, principle of sympathy and cooperation, पुनर्बलन का सिद्धांत, प्रिंसिपल ऑफ रीइंफोर्समेंट। उसके बाद है, और ये फ्रेंड्स जो प्रिंसिपल ऑफ रीइंफोर्समेंट है किसने दिया था, ये स्किनर ने दिया था। ये काफ़ी ज़्यादा क्वेश्चन पूछता है, याद रखिएगा। स्वयं अधिगम का सिद्धांत, प्रिंसिपल ऑफ सेल्फ लर्नर। उसके बाद है ज्ञानेंद्रियों को प्रशिक्षण करने प्रदान करने का सिद्धांत, प्रिंसिपल ऑफ ट्रेनिंग सेंसेस। उसके बाद है Maxims of teaching, जिसको हम शिक्षण के सूत्र से नाम से जानते हैं। तो क्या है यहाँ पे, ज्ञान से अज्ञान की ओर। जिसकी आपके क्लास में कोई भी टीचर आते होंगे तो जो भी बच्चे थोड़ा बहुत जो जानते नॉलेज होता है उनके पास, तो वहीं से टीचर स्टार्ट करके अज्ञानता की ओर ले जाते हैं। यानी कि जो भी आपके पास नॉलेज है, ज्ञान से अज्ञान की ओर यहाँ पे हम टीचर जो आपको पढ़ाया जाता है। उसके बाद है फ्रॉम नोन टू अननोन, जिसको हम बोलते हैं, या इसको हम और भाषा में बोल सकते हैं सरल से कठिन की ओर, या इजी टू हार्ड बोल सकते हैं। और प्रत्यक्ष से अप्रत्यक्ष, या इसको डायरेक्ट टू इनडायरेक्ट भी बोल सकते हैं। और भी बोल सकते हैं जैसे कि विशिष्ट से सामान्य से की ओर, और फ्रॉम स्पेसिफिक टू जनरल, अनुभव से तर्क की ओर, फ्रॉम एक्सपीरियंस टू लॉजिक, और है विश्लेषण से संश्लेषण की ओर, फ्रॉम एनालिसिस टू सिंथेसिस। उसके बाद है हम पढ़ेंगे इसमें शिक्षण के प्रकार। तो क्या क्या प्रकार है शिक्षण के। पहला तो है फॉर्मल एंड इनफॉर्मल teaching, जिसको हम औपचारिक एवं अनौपचारिक शिक्षण बोलते हैं। फॉर्मल teaching वो होता है जो आप अपने स्कूल के द्वारा सीखा जाता है या आपको सिखाया जाता है, और इनफॉर्मल teaching वो होता है जो आप समाज में सीखते हो या घर परिवार में सीखते हो।
उसके बाद यहाँ पे ज्ञानात्मक, भावनात्मक व क्रियात्मक शिक्षण, कॉग्निटिव, अफेक्टिव, साइकोमोटर। तो क्या होता है, जो आपको टीचर क्लास में ज्ञान देते हो ज्ञानात्मक होगा, और साथ में आपको भाव भी, इमोशन भी क्रिएट कर देते हैं, और क्रियात्मक यानी कि जो आपको एक्टिविटी कराया जाता है। तो यही सब है। सबसे ज़्यादा इफेक्टिव इसमें क्रियात्मक शिक्षण को बोला जाता है। और उसके बाद है एक तांत्रिक, प्रजातांत्रिक व हस्तक्षेप रहित शिक्षण, autocratic, democratic and laissez faire teaching होता है इसमें। तो एक तांत्रिक में क्या होता है कि बच्चे केवल टीचर को यहाँ पे डांट के पढ़ाते हैं और डिसिप्लिन में मतलब स्ट्रिक्ट डिसिप्लिन पढ़ाया जाता है उनको। जो टीचर पढ़ाएंगे बच्चे को पढ़ना ही पड़ेगा और बच्चे को सवाल भी नहीं कर सकते हैं। प्रजातांत्रिक हो गया, उसमें जो बच्चों को यहाँ पे खुला इन्वायरमेंट दिया जाता है, आराम से आप पढ़ सकते हो उसमें। और उसके बाद हस्तक्षेप रहित, मतलब इन दोनों का निचोड़ है इसमें। इसमें एक तांत्रिक कमी देखने को मिलता है हस्तक्षेप में, ज़्यादातर इसमें प्रजातांत्रिक यानी कि खुले तरह से आप पढ़ सकते हो, कोई भी चीज़ डाउट होता है तो आप टीचर से पूछ सकते हो इसमें। उसके बाद स्मृति स्तर, बोध स्तर व चिंतन स्तर, memory level, understanding level and reflective teaching. तो मेमोरी लेवल में क्या होता है, जो आपके टीचर लिखा देते हैं बच्चे उसको खाली याद करते रहते हैं, उसको समझते नहीं मेमोरी लेवल। उसके बाद अंडरस्टैंडिंग लेवल, तो इसमें क्या है, बच्चा लिखता भी है, सीखता भी है और समझता भी है। उसके बाद है रिफ्लेक्टिव लेवल, तो इसमें दोनों प्रकार का होता है, इसमें बच्चे रिवाइज भी करते हैं, समझते भी हैं और कुछ परेशानी होता है तो पूछ सकता है। और सबसे ज़्यादा इफेक्टिव यही होता है, इसलिए यहाँ पे नाम भी इसका रिफ्लेक्टिव टीचिंग। उसके बाद है वर्णनात्मक तथा उप उपचारात्मक शिक्षण, डिस्क्रिप्टिव एंड रिमीडियल टीचिंग, इसको हम डायग्नोस एंड रिमीडियल टीचिंग भी कहते हैं। तो वर्णनात्मक यानी कि टीचर जो भी सब्जेक्ट पढ़ाते हैं उसको डिस्क्राइब करते हैं। उसके बाद उपचारात्मक भी, उसके उपचार भी आपको दे दिया जाता है वहाँ पे। और उसके बाद है यहाँ पे प्रस्तुतिकरण, प्रदर्शन तथा कार्य के रूप में शिक्षण, teaching in form of presentation. तो ये तो आपको मालूम ही होगा कि टीचर किस तरह से प्रस्तुत करते हैं, प्रदर्शन करते हैं, कार्य के रूप में शिक्षण, ये तो प्रेजेंटेशन आपको हमेशा दे, देखने को मिल ही जाता होगा। तो वही सब है ये, इसी यही सब प्रकार है। उसके बाद यही इतना ही आज के इस वीडियो में हमने आपको जानकारी देना था। उम्मीद करता हूँ आपको पसंद आएगा। तो वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब करना। तो फ्रेंड्स मिलते हैं अगली वीडियो में। Thanks for watching this video.